Welcome to my S.Y Education for mission channel में आपका स्वागत है। आज की अपडेट में लेकर के eighth pay commission present update है। चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन इजी से प्रोवाइड हो सके। सामने आया या 8वें वेतन आयोग का प्रपोजल, 1 करोड़ सरकारी कर्मचारियों को मिलेगा लाभ। केंद्रीय कर्मचारियों ने एक बार फिर सरकार से 8वें वेतन आयोग के गठन की मांग की है। कर्मचारी संगठनों का कहना है कि महंगाई के इस दौर में वेतन भत्ते और पेंशन में बढ़ोतरी जरूरी है। 2024 में आने वाले बजट से पहले सरकार को यह मांग मिली है कि वित्त मंत्री ने निर्मला सीतारमण 23 जुलाई को लोकसभा में भारत का 2024-25 का बजट पेश करेंगी और यह मोदी सरकार के तीसरे कार्यकाल का पहला पूर्ण बजट होगा। वेतन आयोग हर 10 साल में गठन होता है। वेतन आयोग हर 10 साल में गठन किया जाता है। इसका उद्देश्य केंद्र सरकार के कर्मचारियों की वेतन संरचना, भत्ते और अन्य लाभों की समीक्षा करना है और यह महंगाई और अन्य कारकों के आधार पर बदलावों के सलाह देता है, जिससे कि कर्मचारियों का जीवन स्तर सुधरता है और उनकी आर्थिक स्थिति मजबूत होती है। केंद्रीय वेतन आयोग वाणिज्यिक नोटिफिकेशन के माध्यम से स्थापित किया जाता है। सामान्यतः हर 10 साल में केंद्रीय वेतन आयोग के स्थापना होती है। यह आयोग केंद्रीय कर्मचारियों के वेतन भत्ते और अन्य लाभों की समीक्षा करता है और सिफारिश देता है और इन सिफारिशों में महंगाई और अन्य बाहरी कारकों का ध्यान रख, रखा जाता है। और पिछली बार 28 फरवरी 2014 को 7वें वेतन आयोग की गठन किया गया था। अब इस, इसने 19 नवंबर 2015 को अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी, जिसकी सिफारिश 1 जनवरी 2016 से लागू की गई थी। क्या बजट 2024 में 8वें वेतन आयोग का ऐलान होगा? सिंघानिया एंड कंपनी की पार्टनर रितिका नायर द्वारा इन इकोनॉमिक्स टाइम्स ने बताया कि बजट मोदी सरकार की तीसरी बार सत्ता में वापसी के बाद का पहला बजट है और वेतन आयोग के समय सीमा भी निकट आ रही है, इसलिए चुनाव के बाद मध्यम वर्ग के वित्तीय हितों पर ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता है। इसके लिए सरकार को तैयारी शुरू करने की ज़रूरत है जो अर्थव्यवस्था को तो बढ़ावा दे सकती है, लेकिन सरकारी खजानों पर दबाव डाल सकती है।
तो गाइज़ इस तरह के अपडेट लगातार पाना चाहते हैं तो चैनल से बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस करना ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन इजी से प्रोवाइड हो। लास्ट तक वीडियो में बने रहने के लिए तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। Thanks for watching, God bless you.